हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज मैं अपने laddugopal और लाडो की विंटर सेवा का पार्ट टू आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें मैं उन, उनकी इवनिंग से लेके नाइट रूटीन आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ शाम के पाँच बजे हैं और पाँच बजे सर्दियों में हो चाहे गर्मी में सभी के यहाँ चाय बनाने का टाइम हो जाता है। तो चाय बनाने के टाइम मैं अपने प्रभु को यहाँ पर सबसे पहले दूध और बिस्किट का भोग लगा रही हूँ। शाम के पाँच बजे ये मेरा चौथा भोग लगता है laddugopal और राधा रानी को। और ज़रूरी नहीं है कि बिस्किट दूध ही हो, कभी-कभी कुछ स्नैक वगैरह भी भोग में लगा देती हूँ। अगर शाम को कुछ कुछ पकौड़ी या पापड़ टाइप कुछ बनाया तो उसका भी भोग लगा देती हूँ। तो आज जो है मेरे हस्बैंड अभी घर पर नहीं हैं, तो अकेले चाय पीने वाली मैं ही हूँ। वो आने ही वाले हैं बस पंद्रह मिनट में, तब तक मैं ये दूध और बिस्किट का भोग अपने ठाकुर जी को लगा रही हूँ। इसके बाद जब ये भोग मैं लगा दूँगी, यहाँ क्योंकि तुलसी दल अभी मेरे पास नहीं है शाम के भोग में, तो मैं तुलसी माला का प्रयोग कर रही हूँ। अब जब मैं ये बिस्किट और दूध का भोग लगा दूँगी तब इसी को प्रसाद स्वरूप में हम ग्रहण करेंगे। यहाँ पर ये दूध और ये बिस्किट हम चाय में यूज़ करेंगे दूध का, और बिस्किट को हम चाय के साथ प्रयोग करेंगे। मेरी बच्ची भी इस टाइम दूध पिएगी, सो रही है अभी, तो उठेगी तो उसका भी दूध तैयार कर लूँगी। और शाम के पाँच बजे ये चीज़ें मुझे लगता है सभी के घरों में होती हैं। शाम की चाय तो सभी को पसंद है। तो अभी ये मैंने चाय चढ़ा दी है, चाय खोलने लगी है, और ये प्रसाद में जो दूध मैंने चढ़ाया था उससे मैंने चाय बना ली है। और ये बिस्किट जो भोग लगाए थे ये स्नैक में हम यूज़ कर लेंगे। बाकी आ, मेरी बच्ची भी ये बिस्किट खा सकती है क्योंकि उसको पार्ले जी खाने में आसानी रहती है। इसके अलावा वो कोई भी बिस्किट पसंद नहीं करती है, तो मैं पार्ले जी ही उसके लिए ख़रीद कर लाती हूँ। इसके बाद शाम की आरती का समय हो जाता है, जो मैं छः से साढ़े छः के बीच में करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपनी सभी देवी देवताओं की पूजा कर ली है, आरती करना शुरू कर दिया है। आरती के बाद शाम को करीब आठ बजे पांचवा भोग लगता है laddugopal को। क्योंकि आज मैं मूली के पराठे बनाने जा रही हूँ तो मूली का भोग laddugopal को नहीं लगाते हैं। तो आठ बजे के करीब मैं अपनी बच्ची को दलिया या ओट्स वगैरह खिलाती हूँ, तो ये ओट्स का भोग मैं अपने laddugopal को लगा देती हूँ। तो अभी फ़िलहाल मूली के पराठे का भोग मैं उनको अर्पित नहीं करूँगी, इसलिए मैं यहाँ पर उनको ओट्स का भोग लगाने जा रही हूँ। ओट्स मैंने मीठा बनाया है, इसमें मैंने दूध और शक्कर मिलाई है दूध में पकाकर, और ओट्स को मैंने भून लिया था पहले ही। ओट्स को नमकीन भी बनाया जा सकता है, मगर laddugopal को जितना हो सकता है मैं मीठे का ही भोग लगाती हूँ। तो ये थी आ, मेरी भोग सेवा। अब इसके बाद मैं किचन में जाऊँगी, अपने डिनर की तैयारी करूँगी।
लेकिन क्योंकि सर्दी बढ़ गई है और मेरे laddugopal को मैं ज़्यादा देर जागने नहीं देती हूँ तो नौ बजे तक उनकी इत्र सेवा करके उन्हें शयन के लिए भेज देती हूँ। कभी-कभी सर्दियों में हम दो बार स्नान नहीं कर पाते हैं तो अशुद्ध ना हो जाए, इसलिए मैं साढ़े आठ बजे तक अपने laddugopal को शयन के लिए भेज देती हूँ। कई बार ऐसा होता है, आजकल तो सर्दियों के मौसम में शादी पार्टी भी बहुत होती है, तो कई बार ऐसा होता है कि शादी वगैरह में अगर जाना पड़ गया या पार्टी में जाना पड़ गया तो प्रभु को शयन करा के ही तभी मैं पार्टी में जाती हूँ। अभी क्योंकि जाड़े बहुत ज़्यादा हैं तो मैं हिना के इत्र से मालिश कर रही हूँ। ठंडक में हिना के इत्र से ही की जाती है। और वुलन मैंने कपड़े सारे नहीं उतारे हैं, बहुत ठंडक है, केवल पैरों की मालिश की है। अब मैंने उनका बिस्तर लगा दिया है और मैंने अपने प्रभु को शयन के लिए भेज दिया है। यहाँ पर बल्ब जलता है और ये जो पर्दा मैं डाल देती हूँ तो बहुत गर्मी रहती है और मेरे laddugopal ऊनी पहनकर ही सोते हैं। मैं अपने laddugopal को अभी नाइटी वगैरह नहीं पहना रही हूँ क्योंकि ठंडक बहुत ज़्यादा है ना, तो उनको ऊनी पहना कर ही सुलाती हूँ। अब ये मैंने अपने प्रभु को तीनों को सुला दिया है। तो ये थी मेरी पूरी evening to night सेवा जो मैं अपने ठाकुर जी की करती हूँ। इससे पहले मैंने day routine सेवा भी आपके साथ शेयर की थी, तो बताइएगा ज़रूर कि कैसी लगी मेरी सेवा। तो अपना ध्यान रखिए। जय श्री कृष्णा।